जोला चाप डॉक्टर बना नौ माह के बच्चे की मौत की वजए परिजनों ने किया हंगामा क्लीनिक में की तोड़ फोड थाने में दितहरीर डॉक्टर फरार बुखार से पेडिं बच्चे की एलाज की दोरान मौत हो जाने से गुसाई परिजनों ने क्लीनिक पर जमकर हंगामा करते हुए तोड़ फोड की मृतक बच्चे के परिजनों का आरोप है कि डॉक्टर की लापरवाही से बच्चे की जान चली गई परिजनों ने थाने में तहरेड देकर कारवाही कि मांग की है जब कि डॉक्टर फरार बताया जा रहा है सुहरा थाना क्षेतर के RSP रोट का है जहां बालाजी क्लिनिक बाल रोग विशेशग्य के नाम से क्लीनिक है जिसको डॉक्टर संजीव नामक व्यक्ति चलाता है बताया जा रहा है कि शिवाला कलाथाना क्षेत्र का रहने वाले शेर सिंग का नौ महिने का बच्चा बुठार से पेड़ित था जिसको इलाज के लिए वे हपने पत्मी के साथ बालाजी क्लीनिक पर पहुँचा परिजनों का आरोप है कि डॉक्टर ने बच्चे को लगातार तीन इंजेक्शन लगाए और उसके बाद बच्चे को धिप लगा दे कुछ देर बाद जब बच्चे की हालत बिगरने लगी तो डॉक्टर ने उसको ले जाने के लिए कहा थोड़ी देर बाद बच्चे की मौत हो गई बच्चे की मौत के बाद गुसाई परिजनों ने क्लीनिक पर हंगामा करना शुरू कर दिया और तोड़ फोल भिकी देखते देखते वहाँ पर सैगरों लोगी कठा हो गए इस दोरान डॉक्टर मौका देखकर फरार हो गया बच्चे की परिजनों ने थाने में तहरीर देकर कारवाही की मांगी है